नमस्का दोस्तों आज मैं आपको पांच ऐसे जानवर के बारे में बताने जा रहा हूँ जो दिखने में दूसरी दुनिया से आए एलियन जैसे लगते हैं जिने देखकर आपका दिमाग चक्रा जाएगा क्योंकि आपने ऐसा पहले कभी नहीं देखा होगा आपने आज तक इसके जैसा अजीब सांप पहले कभी नहीं देखा होगा जिसकी वज़े इसका लंबा नाग जो ज़यादातर पेडो पर पाया जाता है आज ये प्रजाति खतम होने की तादात पर आ गई है जिसकी वज़े इसका काफी मात्रा में सिकार होना यही कारण है कि ये प्रजाती लुप्त होती जा रही है ये दुनिया के कई कोनों में पाया जाता है जब आप इसे समुन्दर किनारे देखोगे तो ये आपको पुराने समय की बेसबोल जैसा दिखाई देगा ये इन में लगे काटो को समुन्दर के अंदर मोजूद जमीन को खोदने के काम में लेते है इनका नाम सी पोटेटो इसलिए रखा गया है क्योंकि ये उनके जैसे दिखते हैं और जमीन के नीचे पाये जाते है जिराफ विविल इस जानवर की गर्दन खुद के सरी से दुगनी बड़ी होती है जो की मेडा गासकर के आईलेंड पर पाया जाता है इसकी लंबी गर्दन इसे घोसला बनाने में और दूसरे जानवरों से लड़ने में मदद करती है यहां तक कि यह अजीब जानवर हवा में भी उड़ सकता है अटोला जेली फिस यह जेली फिस किसी उड़न तस्तरी से कम नहीं लगती जो सरफेस से 2200 फिट नीचे रहती है जब भी कोई जानवर इस पर हमला करता है तो यह लाइट के जैसे जगमगाने लगती है जिससे हमला करने वाले का ध्यान बटक जाता है जिसका फायदा उठा कर यह वहाँ से भाग जाती है यह अनोका जानवर एक समुन्दरी गोंगा है जो अलग-अलग रंग में पाया जाता है यह काफी छोटा होता है जिसकी लंबाई 8 इंच तक हो सकती है यह मेकसिको के आसपास पाया जाता है इसके पास बाकी गोंगो जैसे सील नहीं होती इसलिए यह एनिमी से बचने के लिए अपने अंदर से तेजाब छोड़ता है दोस्तों मुझे अपने सेकेंड चैनल पर आप सभी के सपोर्ट की ज़रूरत है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा यह स्क्रीन पर सब्सक्राइबर बटन दिख रहा होगा जाओ और मुझे अपना सपोर्ट दो जोकी में लिए सब कुछ है